काव्यखंड। যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে। একলা চলো একলা চলো একলা চলো রে। रविंद्रनाथ टैगोर। पृष्ठ संख्या 128 जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, <clears throat> उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं।
कविता क्या है? रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित इस लेख से उद्धृत।
जगत जीवन के संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदना में कमाई हुई मार्मिक आलोचना दृष्टि के बिना कवि धर्म अधूरा है।
काव्य की रचना प्रक्रिया गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा रचित इस लेख से उद्धृत।
पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस। मैं कहता हूँ आंखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी।
कबीर वाणी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। कबीर, जन्म।
सन तेरह सौ अंठानबे। वाराणसी के पास लहरतारा, उत्तर प्रदेश।
प्रमुख रचनाएँ।
बीजक, जिसमें साखी, सबद एवं रमैनी संकलित हैं।
मृत्यु।
सन 1518 में बस्ती के निकट मगहर में। कबीर भक्ति काल की निर्गुण धारा ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। वे अपनी बात को साफ एवं दो टूक शब्दों में प्रभावी ढंग से कह देने के हिमायती थे। बन पड़े तो सीधे सीधे, नहीं तो दरेरा देकर। इसलिए कबीर को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने वाणी का डिक्टेटर कहा है। कबीर के जीवन के बारे में अनेक किंवदंतियाँ प्रचलित हैं। उन्होंने अपनी विभिन्न कविताओं में खुद को काशी का जुलाहा कहा है। कबीर के विधिवत साक्षर होने का कोई प्रमाण नहीं मिलता। मसी कागद छूयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ, जैसी कबीर की पंक्तियाँ भी इसका प्रमाण देती हैं। उन्होंने देशाटन और सत्संग से ज्ञान प्राप्त किया। किताबी ज्ञान के स्थान पर आँखों देखे सत्य और अनुभव को प्रमुखता दी। इनकी रचनाओं में नाथों, सिद्धों और सूफी संतों की बातों का प्रभाव मिलता है। वे कर्मकांड और वेद विचार के विरोधी थे तथा जाति भेद, वर्ण भेद और संप्रदाय भेद के स्थान पर प्रेम, सद्भाव और समानता का समर्थन करते थे। पृष्ठ संख्या 130।
यहाँ प्रस्तुत पहले पद में कबीर ने परमात्मा को सृष्टि के कण कण में देखा है, ज्योति के रूप में स्वीकारा है तथा उसकी व्याप्ति चराचर संसार में दिखाई है। इसी व्याप्ति को अद्वैत सत्ता के रूप में देखते हुए विभिन्न उदाहरणों द्वारा रचनात्मक अभिव्यक्ति दी है। दूसरे पद में कबीर ने बाह्याडंबरों पर प्रहार किया है। साथ ही यह भी बताया है कि अधिकांश लोग अपने भीतर की ताकत को न पहचान कर अनजाने में अवास्तविक संसार से रिश्ता बना बैठते हैं और वास्तविक संसार से बेखबर रहते हैं। दोनों पद जयदेव सिंह और वासुदेव सिंह द्वारा संकलित संपादित कबीर वांग्मय खंड दो सबद से लिए गए हैं।